आज तक का जो है यह सबसे बड़ा फैसला है और ये फैसला जो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया गया है, ये आपको भी जानना चाहिए कि क्या फैसला है, ऐतिहासिक फैसला है। अभी अगर देखें, अक्सर कोई भी संपत्ति खरीदता है तो संपत्ति वो क्या करता है, अपने पत्नी के नाम पे संपत्ति खरीदता है। अच्छा, पत्नी के नाम पे संपत्ति खरीद लिया, उसका मुख्य कारण क्या होता है कि जो रजिस्ट्रेशन होता है राज्य सरकार का, उसका कॉस्ट जो होता है ना वो कम होता है। ये सबसे मुख्य कारण है कि जो रजिस्ट्रेशन यानी रजिस्ट्री का कॉस्ट आएगा उसमें काफी छूट मिल जाता है अगर आप महिला के नाम पर संपत्ति खरीदते हैं तो। जैसे मान लेते हैं, हो सकता है कहीं चार परसेंट का छूट है, कहीं पांच परसेंट का छूट है, कहीं दस परसेंट का छूट है, और तो इस तरीके से जो है यानी जो कॉस्ट होता है वो कम पड़ता है। तो ये सबसे बड़ा कारण है। और बहुत लोग ऐसे भी महिला के नाम पर जो है, पत्नी है, बेटी है, उसके नाम पर पत्नी को खरीदते हैं। लेकिन आगे चल के इसका जो कानूनी अधिकार है, अगर उसकी बात करें तो अगर पिता मनोज राय और माता जो है वो रंजना राय है, पिता मनोज राय ने क्या किया कि संपत्ति खरीदा है ना अपने पत्नी के नाम पर। अब यानी पत्नी के नाम पर, तो बहुत लोग ऐसा करते हैं कि जो पत्नी के नाम पर जमीन को खरीदते हैं, उसके बाद क्या करते हैं, मकान बनवाते हैं, यानी कहीं बाहर उनको घर लेना होता है तो वो अपनी जो कमाई से व्यक्ति जो मनोज राय हैं यानी पत्नी रंजना राय के नाम पर जमीन खरीदे, मकान बनाए। तो अब ये सवाल ये उठता है कि यहां पर जो बेटा सुरेश राय है और बेटी अंजलि राय है और बेटा राजेश राय है, इसका कानूनी अधिकार क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो फैसला दिया गया, क्या है ये फैसला, किस प्रकार मिलेगा अधिकार, किस प्रकार मिलेगा अधिकार? तो चलिए इसको समझने का प्रयास करते हैं। देखें, एक जो संपत्ति है यानी जमीन खरीदा गया, जमीन खरीदा गया, ये जो प्लॉट है और ये खरीदा गया रंजना राय के नाम से, है ना। अब किसी कारणवश क्या होता है कि रंजना राय की मृत्यु हो जाती है। अगर रंजना राय की मृत्यु हो जाती है तो ये जो पति हैं उनके, यानी अभी तो हम एक बेटे के लिए पिता और माता, तो रंजना राय के ये पति हैं। अब पति का इस संपत्ति पे कितना अधिकार होगा, किसका किसका अधिकार होगा? तो देखें, सबसे यानी पहला जो बात करें तो पति का अधिकार होगा। दूसरा जो एक तरह से अधिकार होगा वो बेटा का होगा। तीसरा जो अधिकार होगा वो बेटी का होगा। तो है यानी अगर बात करें पहले उत्तराधिकारी होंगे। देखिए ये सब सब अधिकार रखेंगे, लेकिन ये पहले उत्तराधिकारी होंगे। अब मान लेते हैं जो रंजना झा है उसको ना बेटा है, ना बेटी है, ना पति है, तो इस संपत्ति का जो रंजना राय के नाम से है, इसका उत्तराधिकारी कौन होगा? तो अब ये रंजना राय के ना पति हैं, ना बेटा है, ना बेटी है, उस केस में इनके पिता होंगे। यानी पहला उत्तराधिकारी कौन होता? पति, बेटा और बेटी। दूसरा कौन होगा? उनके पिता। अगर ये नहीं है, पहला उत्तराधिकारी नहीं है, तो दूसरा उत्तराधिकारी होना चाहिए, तो वो उनके पिता होंगे। पिता भी नहीं है तब भाई और बहन जो है वो उसके उत्तराधिकारी होंगे। अब ये है कि रंजना राय के नाम से संपत्ति है, वो किसी को दे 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 तो वो अलग बात है, लेकिन उस संपत्ति के कानूनी उत्तराधिकारी कौन हो? तो कानूनी उत्तराधिकारी पति, बेटा, बेटी सबसे पहले, उसके बाद पिता, उसके बाद उनके भाई, ये सब जो होंगे कानूनी उत्तराधिकारी होंगे। अब सवाल ये उठता है कि क्या ये नियम जो पिता है यानी उसके नाम अगर जमीन खरीदा जाता है तो उस पे भी लागू होता है? तो चलिए उसको भी समझते हैं। ये जमीन जो खरीदा गया वो इस बार मनोज राय के नाम से खरीदा गया। मनोज राय के नाम यानी ये खर, जमीन खरीदा गया, लेकिन किसी कारणवश मनोज राय की मृत्यु हो जाती है। अब इस संपत्ति का उत्तराधिकारी कौन? यानी पहला उत्तराधिकारी जो होगा, है ना, पहला उत्तराधिकारी, उसमें कौन कौन आएगा? तो देखें, उसमें जो पति है रंजना राय की, उनकी मृत्यु हो जाती है, तो सबसे पहले उसके उत्तराधिकारी उनके जो उनकी जो पत्नी है वो होगी। पत्नी भी उस संपत्ति के हकदार होगी। ऐसा नहीं है कि पति के मौत के बाद पत्नी का कोई हक नहीं होगा, बिल्कुल होगा, पूरा हक होगा। तो पत्नी को हक मिलेगा और किसको? बेटे को हक मिलेगा और बेटी को हक मिलेगा। तो यहां भी तो वही है, पहले जो है पत्नी की मौत के बाद पति को हक प्राप्त था, तो उसी तरीके से पति का अगर मौत होता है तो हक पत्नी को भी मिलेगा, बेटा को भी मिलेगा और बेटी को भी मिलेगा। लेकिन आपके मन में यह सवाल होगा, ये तो पहले उत्तराधिकारी हैं, लेकिन मनोज राय की मृत्यु हो जाती है और मनोज राय का जो है कोई भी वंशज नहीं है, है। पत्नी है तो पत्नी फिर हकदार होंगी उस संपत्ति का। कोई वंशज नहीं है, पत्नी है तो पत्नी को उस संपत्ति का पूरा पूरा अधिकार होगा। लेकिन पत्नी भी नहीं है, बेटे भी नहीं है, बेटी भी नहीं है, उस केस में उस संपत्ति के सेकंड जो उत्तराधिकारी होंगे वो उनके पिता होंगे। यानी मनोज राय के अगर पिता जीवित हैं तो उस संपत्ति का हक मनोज राय के बाद पिता का ही होगा।
अगर पिता भी इस दुनिया में नहीं है और ये लोग भी नहीं है तो उसके बाद अगर मनोज राय के कोई भाई बहन है तो वो उस संपत्ति के उत्तराधिकारी होंगे, हकदार होंगे। सवाल ये उठता है कि अब भाई बहन भी नहीं है, मनोज भाई में अकेला है, ना पिता है, उस केस में उस संपत्ति के अगर कोई चचेरे भाई वो भी हकदार होंगे। ऐसा नहीं है कि वो हकदार नहीं होंगे। अब लेकिन उनका कोई है ही नहीं, कुछ अता पता नहीं है, तो संपत्ति फिर जो है वो किसी ट्रस्ट और या सरकार को चला जाता है। तो यानी अगर कोई उत्तराधिकारी नहीं तो कोई कब्जा कर लिया तो वो अलग बात है। तो इस प्रकार से संपत्ति का हक जो है प्राप्त होता है। तो बच्चों और पत्नी का जो हक है वो संपत्ति में पहला हक होता है। जो भी बच्चे हैं और पत्नी है उसका हक पहला होगा। अब यहां पर जो है जो ये पूछ रहे होंगे कि क्या मैं पत्नी के नाम पर संपत्ति खरीद खरीद सकता हूं, क्या जो है किसी प्रकार का दिक्कत भी होगा। देखें, आप पत्नी के नाम पर संपत्ति को, प्रॉपर्टी को खरीद सकते हैं। यहां पर आपको टैक्स में काफी जो है जो है जो छूट मिलता है और साथ में अगर आपके मन में डाउट है तो हम वो डाउट भी क्लियर करेंगे। डाउट बहुत लोगों का ऐसा है कि पत्नी के नाम संपत्ति तो खरीद लिए, ठीक है, आपका जल्द विवाह हुआ है और ये पता नहीं है, बहुत लोगों का देखते हैं कि विवाह चार पांच साल चलता है और कि फिर किसी कारणवश टूट भी जाता है। लोगों को एक दूसरे से पर जो है विश्वास बनाने में समय लगता है। ऐसी घटनाएं होते हैं, लोग सतर्क भी रहते हैं। तो क्या पत्नी के नाम संपत्ति खरीदने चाहिए या नहीं चाहिए? अगर आप खरीदते हैं तो क्या वो सेफ है? तो बिल्कुल वो सेफ है। आप अगर पत्नी के नाम पे या किसी से आपका कोई रिलेशन है उसके नाम पर अगर आप संपत्ति को खरीदते हैं, प्रॉपर्टी खरीदते हैं, तब भी आप अपना दावा उस पर पेश कर सकते हैं, मालिक होने का दावा पेश कर सकते हैं, सकते हैं। लेकिन आपको एक सबूत देना होगा कि संपत्ति को खरीदने में जितना भी पैसा लगा उसका एक कानूनी तरीका होना चाहिए। अब आप कहेंगे ये कैसा तरीका होगा, तो ये तरीका कभी हम डिटेल से बताने का प्रयास करेंगे। तो अगर ये कानूनी तरीके को अपनाकर संपत्ति को खरीदा गया है तो किसी प्रकार से कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन अगर ये कानूनी तरीके को नहीं अपनाया गया है तो फिर संपत्ति से आप हाथ धो बैठेंगे। तो इसीलिए आप जो पैसा देंगे संपत्ति खरीदने के लिए तो उसका क्या-क्या तरीका है वो हम आगे आपको डिटेल में वो भी जल्द बताएंगे कि आखिर आपको क्या क्या करना चाहिए, कैसे पैसा देना चाहिए और कैसे आप जो है दूसरे के नाम पर भी संपत्ति खरीदते हैं तो भी अपने आप को सेफ हैं। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय।